काल जैस ही आपनो घर के लोश्नी काम कर दीजिए जो गुरु दिख्षित हो हमसे दिख्षित हो या आपने गुरुहों से दिख्षित हो आपको वास आपना आपना आसन होगा आसन में बैठ़िये और शूख आसन में जिस में आपका अच्छर अचरा ही कि तयोग चाहते वो इस भी बैठ सकते हूं इसको जैसे अप्र जियसे में accord थैना पर लिदार स्ख़क्सения में व जैस सुख हो, अपने सुख तरह, अपने आसन में बैठो। साधन में किसी बिखन नहीं आना चाहिए। साधन कागमी एदरदोरा एदरदोरा। यह कहिए आपको खुछ कुछ कागरी पहुलोगे जुलोगे। तो आपको अस्विदा होगा और धायन भंग होगा। धायन लगने के बाद लगते जाना चाहिए। तो बीच में सब कुछ नॉर्मल के वैटे पानी पी लिया करो और हमेशा आपने आपका समने बत्ती मत रखना इसा फॉर्ट में आपका सामने के तरह बत्ती ना रहे आप तरह बंगला में मैं बोल दू कई बंगले को बहुत जादा आस्तुमिदा होने लगी है मैं समझती हूं जारा आस्तुमिदा दिख्षी तो जारा आमा ज़िख्षी तो तरह सब केच जानो तरह नत्तन कुरे बोले ते बामा तुन कीचु नयी तभू बोल्ची तुम्रा जे घरे भा जे खाने बोशे चो शेकने जनको आवाज ना जाए तोकनी खटर पटर एई वे दूम्दाम ना हॉय। सेकेन जेकरे बोश्चो तुम्रा जी जीरेकम बोश्थे पारो। जाते तुमादेर गाये कुनरकम व्याथा ना हॉय। अशुबिदा ना हॉय। तकन साधुना शुरू हवे तकन कतो व्याथा जना हॉय। ना खुझली करते जने इच्छा ना करी। पार्ची ना जना बोध ना हॉय। जे भवे तुमादे आधिहांता पमीशादो ना करावो जनो छिक भवे बुशे थाकते पारो। ये तु जोलखेते इच्छा करे जोलखे ना। आर तुमार फ्रांट तुमार सामनिय कोनो बोरो आलो ठाक बेना। खरुआर अलोटा तेके तुमार जोलखे अट हमुर्चा के जमना मार गाया कन पोट्यरुम ना परे। साधुना अनुम्द्य हवे तपन एतन ज्ञाने रागवे। और मोन्टा के काय मने बख्ये, काय मनो बख्ये, मोन्टा के स्तिती कोरे, धीर कोरे, शान्ति मोतन आके बड़े, एक पॉइंटे, एक पॉइंटे रागवें जेकन तेक आमे गूल बता हुन। अर जे रुकम भाव, आमे आगे पांच रुकम शिखी ची काल के छोटा, पांचे रेक्टा ग्रूप एबन छोर रेक्टा ग्रूप शुरू आबे, शिक्स नम्बरे आबार पास्ता गुरूप आबे, पांच रुकम में शिखा पूप, एटा हायरे चोले आच्छी, आकों जोगे आमे तुमा दे रोज्टा निये पुरे था कि मासर पर मास, तो तुम्रा शिख्वे ना, अमे तारा तेरी यथी खायर दिके नियास ची, आमे गुन देच्छी ठीकी किन्टु तुम्रा निजे आस्ते आस्ते घरे जकन ठाको ह। यक़ी थाक्वे तोखन निजे तेर हार्ट ब्रीट, मा देर हार्ट ब्रीट थाके, कुनो चूरिये बाके चू थाकले, शोरिये, ठीक एई जागटर उपरा हाथ देले, तीन ते अंगन राखले बादे, तुमादे हाथ बित शुन्ते पार बेले, दब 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 और आजकाल तो अक्समीशिन है से गाचे हुँष हस्ता, अम दाम अट्टा दौ? अक्समीशिन ह्खुष हस्ता, अक्सिमेटर, अक्समेटर खुष हस्ता, खुब दामना, दौचार्स्टा का दाम, किन्त ओते तुमी तो मदेल पाल्स, पाल्स्ता पदेखती पाबे, और भालो वारिते थाकाओ भालो, फटापर दाकाओ जाए, यहीजे, दाका मिलागाच्चे नहीं जजिए, आहिए, आहिए, दाको, देखते बात चो हम्माड पृट्स, हमार हाइद बीट धाको देखते बाबे, एकभसा सब्सक्या हात्जडिया, कट ओक्षिजन तमाद पर चारी लुट में, काचिरवा आचिरवा, काचिरवा, कटाऊ पृट्स तुमी आक मिने शाट भाट सेकंदे कातु नीच्चु. तरही हो टक्टक हो बास्चे, बहुत ज़ी खुब सास्ता और यह देर प्रनाइम कोड़ा कुब सुझा, यह ज़ू ज़ी तरही हो ज़ीज तो मिसे दिल नदक्रेश्चु नशी ना परो, वह भी घाल तुम्हेरे भाथ कोट्यों के ना दुम्हें बृटा के भीद्ध तरह में खुब भाला बैंवे और खुब सोजा होई जाबे तो आमीं चाहे चीं खुश्कोरे निए खुश्कोरे चेरे की हाबे ओओ है ऑओँ प्रानायमे तुम्हार प्रित तके तुम्हें सेफ कोते पाद्चो ना व्रिद तके शेवक़ोर्थ कोरयों अवैं जोड़ एक वेयर निवाहां है। कर्म कर कामिये, विसें टाका व्रेग्डे के हैं तुमने टाका भैंक के राकाओ, इन्वेस्ट करों, भुरो भाया उंहां, जान भाया जान नवायां, चलेंजन नवा, मेंजन नवा स determin 거예요, wilकð SAMYSHADAN BAGHAASAEAEAEAEAEAEAEAEAEA. यहिता पाख गद ना, प्रजय लाग व्हिता,उत जूमे सिस्स्तर पाळ ताकः Оने काचु पाळ बावे, वैं प्रानायम प्रानचे निगे । आते राखता। एंक निजे इन अमेघ थागवे कि अमना गोरार नाल्टा ना धोलने लगोदे तुमाई घोरा लाति मेरे पिलादेवे तुमी मुले याभे। ठीक धाई। घोरार महातो निजे एता के धोले राखता हवे। आता ही कमादे, ठीक, घोराटा तमके ठीक रिदमे, तमके जाएगा थे निये जाबे, अक्सु मेटर अनिय निते पालो, खुब आमार मोनो है, आमे निजे एक ओदीने, मेटर मोद दे छिला, आमे बुस्ते पास खुब भालो. अब मैं हिंदे में बोलू, जो मैंने बंगला में बोलू, आप सब समझ भी गए होंगे, कि प्रानायम के बाद बोला, जो रोज बोलती हूं, लेकिन मैंने देखा, टिक टक क्लॉक से भी अच्छा है, और अपने हाथ ब्रिदिंग देखने से जूर जाता हाथ, तो अच्छा ह यह जो अच्छा चला है, यह जो अक्सिमेटर चला है, इससे आप अपना आपका कितना चल रहा है, आपको कितना आपका पर्स चल रहा है, आपको पता लगएगा, देखिए इससे, देख लिजिए, आपको ऐसा आइना के तरह सामने रखिए, कि अपने हाथ को एक रख तो हैसा करके आप शुरू-शुरू को बायाहत से भी कर सकते या बायाहत में लगाके दायाहत से भी ख्रनायम कर सकते, ऐसा. तो आपने जैसे 4 में लेना है, 4 बित लेना है, 4 गिंता हुआ, पहले हैं, इसमें 60, हर बार जब नया शुरू हो तो 3 से लेना है, उसमें बतल जाता है ना, ने तो यह 100 बन चल लेगा, 60 से लेना है आपको आपको अक्स मीटर से, जैसे मीटर आप कर लेजिएगा, तो आपने 4 चार से जम लेते हो चार से लोग, फिर आप शोला में पकड़ो जैसे पकड़ते हो और आठ में निकलो, इसमें आपको सुमिधा रहेगा, आपको दिखाई देते आपने पल्सकाना तो, आप लोग ले सकते हो प्रणायम के लिए, मुझे लगता है बहुत सुमिधा होगा, मैं आपको डिस्टर्बने होगा, कि अगर हम इससे देखते हैं, करते हैं, समय लगेगा, हम लोगो भी समय लगा, इतना जंदी नहीं हुआ है, और जब सादर में बैटे काल, मैंने बहुत तो को महसूस किया, पकड़ने पा रहे थे, जब मैं कह रहे हूं, तो उनको समझने आ या घुसने ही पा रहे, आप सोचिए, मैं आपका पास बैठी हूँ, आप ऐसा मत समझों कि आप मेरे सामने बैठी हो, मैं आप सब को देख रहे हूं, आप मैं अपने औरा को, सुरिया अपने किर्णों को जैसे पिकते, और आपको धरती में, पेरों पेर में, हर विश्य मे आप लोग मुझे सुरिया पहती समझे, मैं सुरिया हूँ, और मेरे बहुत किर्णे हैं, और वो सारा किर्णे, एक एक किर्णे आप सब में जा रहा है, मतलब मेरा और आप लोगों में पास हो रहा है, तो आप अलग तो नहीं है, मेरे से जुरी हूई हो, मेरे करिंट आपक तो आप मेरे साथ जूरी हो, ऐसे आपको खर इतना सोचना है, हम सब गुरु मा के साथ, एक रश्मी के साथ जूरी होई है, डर्ना नहीं, बहुत किसम का अनुबब होता है, अभी शुरू नहीं हुआ कुछ भी, क्रनायम तो आपको खेल होड़ा, सिखाय जा रहा है, आपको अंदर घुषना सिखाय जा रहा है, आप तो खेल नहीं दे न, मत्त नहीं हुआ उसमें, विजिता होने के जो संगश करना है, उसके नभी प्रस तो जी चल रहा है, अभी तक आपको मैदान में खेलने के लिए नहीं छोडा गया है, इसलिए आप लोगो संग मैं हूँ जब अनुभव को अनुभव करो, जब अनुभव को अनुभव करोगे, तभी आंदर दोनने का इच्छा होगा, अगे क्या है, अगे क्या है, तब तो दोरोगे न, अनुभव को अनुभव में करने का चिष्टा करोगे, खली आसा रह जाओगे, तो दोनने से कोगे, तो ज पिर लम्मे होता है। ऐसा हो जाऊगे। धूम मेरे नीचते आजाओगी। अब जो मैं आप नीचे तो नहीं होना चाहिए। मेरे उसाथ आप लोगे को ढूरना ही। जो मैं कह रहा हूं उसको अनुभाग करना है। रुस अनुभाग को आप समझना है। अपने तरीके से समझना है कैसा लग रहा है एक मार जो जोड से मारो तो परदुद होता है एक मार होता है मारने से अनन्द भी आता है तो दोनों मार होता है लेकिन दोनों में अनुभब अलग होता है ऐसे ही परशु भी ऐसे ही किसी के परशु अच्छा लगता किसी के ने करेंगे, अराम से बैठो, अपने शरीर को छोड़ के बैठो, आज थोरा प्रनायम हम लोग ऐसा करेंगे, जैसा मैं करोंगा, आगे पीछे करके कराएंगे, जो लोग को दिखाना है, जो आपको जो जो अच्छा लगते रहेंगे, उसमें, परसो वाले सब ने कहा बहुत अच दूंचे लगा, और 75 बरसेंग लोग बोला की हमें समझ नहीं आया, लेकिन इसी तरह से आखेंगे, जाना है, वो मैंने किसीने आपको पूछा प्रिक्षा क्रिये क्या है, हमारा नाक, दोनो नाक, जो अग्दा चक्रा है, इसको प्रिक्षा क्रिये कहते इस जग में, जहां स्रunnμά नारी बहुत कम चलता है, रात का तेम चलता है, गभी रात में चलता है, उन्य अगर स्रुष्ष्र्मा नारी हमारे सवरदाचलेंगे, तो हम जौ बोलेंगो यह होगा धना स्री कुष्णा का जैसा, बाली स्वत्यवध्य हो जाएगा, सुशुनमा नारी जब चलता है और इस दो नारी जब नहीं चलता है तो आजमी कुमभक में रहता है जैसा आप सोला में रहते हो जब सुशुनमा नारी चलता है आप कुमभक में रहते हो पतब आपको सास कर्चा नहीं होता सास सेंगेर में खड़ा रहता आप भी वहीं जब चलते हैं तो आपको आयूद नस्ट होता है, आपको मरते हो, एक सास लिया मर रहे हो, एक सास लिया गिराया मर रहे हो, आपको तौचा आपको शरीर सब खर्चा हो रहा, खाद्य की तरह खाजा है, सास लेना, आपको शरीर को खाते हैं, चोड़ते हैं, पक्रिया जो है, उनगेख कहते हैं, उसको खाते हैं, इसलिए हम मर जाते, बलूशको हो जाते हैं, हमना अंक ऑख सब खतम हो जाता है, आंक वाख सब लूख किते हूँ कृम्बकिए मं、、 तो मारा खर्चे नहीं होगा, बरा रहेगा मुश्कूप पर बैटे रहेगा. अम जमन हाँ अमकार का, तक हमकी ताले के ओम करते हो है तो आपको तो बोल नहीं है, नहीं बोलोगे तो पर अंदर कैसे होगा? सुने और भूली हैं या अगर एक घर में चार प्रानी बैठोगे तो एक दुसर का आवाज को टकड़ा के वह सुंदर आवाज पैदा करता है। वह ब्रह्मा सब्द है, एक साधी कदिक साधी, एक समय लेगा मैं कर रहा हूं। कि मैं और कर रहे हैं, दो कर रहे हैं, चार कर रहे हैं, छे कर रहें, सहस्टर लोग कर रहे हैं। तो आपको साधा भीतर जो नारी इंद्रिय हैं सब करने लग जाएगा। सबका कम आपका अंदर बजएगा, वो पता लगे कि बुलना भुलता है, ब्रहां थो ने बोल रहे हूं, शब्धो ठूट ठूट जाता है, और अपने अमरा अंदर प्छेटना में वो नशांदा है वो सब कर्भोन अंदर लगता है तो भुह आंगो बॉन तो खीचना, रखना, यह तो तीन स्टेज में लेते हैं, नीचे से लेते हैं, मद्दम में रखते हैं, फिर उपर को जारी हूं, हां कार, हां, री, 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 यहां तक आ जाए, दिदे तक, ओ, मनतब कुम्भक में चले गए, यह कुम्भक का प्रयोग हो रहा है, ताकि आ आपको इतना तेज आएगा ना, तो मेरे साथ करते जाओं, जो भी मैं करूंगा, तो रहा करो, अजब मन करें, ने, मैं तो सुनना चाहते हूं, वो अलग बात है, सुनके अनुभब करना चाहते हूं, वो करके अनुभब करना चाहते हूं, एक practical हो गिया, एक practical हो गिया, एक इसे सास आ रहा और जा रहा है, तो यह पर वायू कर जो बरना है, जो ग्रे कलर का, यह आपको एक समय में दिखाई देगा, कि आपको इस द्रिश्ट्री कैसा हो जाएगा, आप समझ सकते हो, हम ब्रह्म, मैं ही ब्रह्म हूँ, तभी तो कहा था, ब्रह्माजी, कि मैं भी तो ब्रह्म हूँ, तो अपने ब्रह्मतत्यों को जानना होता है, ठीक है, आज थोरा वैदेशन करेंगे, उसको देखो कैसा अच्छा लगता, वैसा करके करेंगे, अलागा आज हम लोग वीना बादन करेंगे, यह बात भी बतादो, वीना, वीचित्र वीना पाठ, बहुत सूदर विता पाठ, बादना वह सुनाएंगे, दो मिनिट जो, उस वक्त क्या करना है? जाप करना है, जब हम लोग अधर्थ में जाते हैं, शैलेंट में मूह से नहीं बोलना है, जिवा को हिलाना नहीं है, जिवा को टंक करके ऊपर ले सकता उदारे हो, नहीं लगत M Shri Guru Vena Maa Bolo, जिसको जो मंत्र से आनन्दा आता है. मद मत्य होते उस मंत्र को करो. Saraswati Mantra करो, M Shri Sattya Na Maa. Guru Mantra को जो मंत्र करो M Shri Guru Devay Na Maa. Krim Shri Mantra, Chin Kalika Na Maa. तो जो मंत्र आप कर बहलता, आप नहीं कुछ आता, इतना बड़ा मंत्र बोलना, तो आप बोलोगे, inner side में, दिमाग के अंदर, उसको एक दम निश्चिंत को जाप को चला है और अपने द्रिश्टी को जहां मैं ले जा रहा हूं, वहां चले जांके, वहां स्टॉप कर कोई बैठ के, उसको देखो हमारा जो त्रिकॉन है, मैं आपको दिखाऊंगे, एक हो जाएगा, वहां रुकना है, ऐसा आपको पास 16 पॉइंट, 16 बार ड्रिल करकर के आगे जाना है, हमारे शरीर में 8 चक्र शरीर के वितर है, 8 चक्र शरीर के बाहर है, इस सब आपको देखाएंगे, उन चक्रों में कैसा बेठ करेंगे, स्टूल शरीर का 8 चक्र है, 6 शर्ट हो एक चक्रों हो पहलते हैं, लेकिर लाल", जारा चक्र, ऐक सहस्टर हो, इन दोलों को लेते ूल diff नहीं, 8 चक्र ही हम लोगों का, इस午 पर अपर 17 शर्टी चक्रुम से भी है, जीवन च्रिक है, जीवात्मा से भी है ईक पार करता है, उस में एगन श्तूल शरीर मिच रह जा इक नहीं है। buy जाना होता है। आफो पहला है अपने नक्षत्र चुट है। कोटी बती ब्रहृत रहा है। यद्क वोँ जरना होता है। तो वो तू बहुत बरी बाद है, अबे हम लोग इस परमान, इसमें तो पोंचे, किसा कर जाना है, कैसा बैख करना है, और कैसा कर पिर अपने शरीर को फिर स्थी को नर्मलाइज करना है, ताकि आप लोग पो जीवन में शिरलता हाए, शान्ति हाए, आरग्या आए, और सादन साधना करने से वगवती जब कुछ पूरा करता है, जिसे भाव से साधना करोगे, साधन उसी तरह से पूर्ती होगा, समझ लेजी, तो आप हम लोग साधना शुरू करते हैं, बैठो सब, प्रस्तुत हो गया, पानी का गलास साथ में रख लेना, कभी-कभी गला सुपने लगत है, तो ओ थोड़ा गरम पाली रखो, तो जब ओम करकर तो फट जाता है, मुझे दो दिन से ओरा है, हो सकता है, तो साधना पाली पीने से, तो स्मूथ हो जाएगा, ठीक है, चले हम लोग असालना शुरू करें, हारी ओम से शुरू करेंगे, ऐसी ही सोला चक्करवाला करेंगे, सोला काल जे से हम लोग लेंगे तो 28, सोला में हम समांत करेंगे, दो 28 करेंगे, एक सोला करेंगे, यह इस रेशोचे चलता है, यह रेशोचे चलता है, अच्छे, हार को ग्यान मुद्रा लगाओ, ग्यान मुद्रा लगाओ, यह तत्त्त मुद्रा लगाओ, ऐसा, ऐसा, पाच अगली पाच उकूपर लगाओ, ऐसा करके लगाओ और ऐसा करके रखो, ऐसा करके, तथा, करके आप आप आश्टे आप चलो हारी, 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 हार ओम आी ओम आी ओम आी ओम हा ली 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 ओम अम् आ रियूम् आ रियूम् आ रियूम् आ रियूम् आ रियूम् हारी ओम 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 उड़ो। उड़ो। प्रस प्रस दूश्य कर्या उड़ो। उड़ोंध्स सेवाल उड़ो। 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 करुपा ओम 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 आपने मन को शांट करने के लिए लेवल में लाने के लिए योग से ध्यान में जाएंगे पविश्च करेंगे ले मतलब अपने आपको एक एक इसतर पे ले करना मैंने हूँ मैंने हूँ मैंने हूँ अथवत पाक्तिप शरीर का सब कुछ वमरा शरीर जो जीवित शरीर है जो मनश्य श्रीर है, जो माँ का दिया श्रीर है, इसमें से बहार निकलना है, मन्च तक तक तो आपको समझाए चुके हैं, आप आज लाई जोग का एक और थोड़ा सा बेरेशन में लाई जोग करेंगे, और मन को फिर आप अंदर ले जाओ, और मन को आप रिदय में ले ले जाओ, मन को रिदय में ले जाओ, जयनमुद्रा या तथ्नमुद्रा में बैटो, आख सामने, आप सीनवा कि जैसा सीनवा देखते हो, ऐसा ही आप आप को देखना है, क्या देखना है, जैसा है आप सिखाये, एक विराट आकाष, अनन्त अंतरिक्ष मंडल जो आपको दिखाई दे रहा और जो कुछ दिखाई नहीं दे रहा आज का हमारा गंतर्व है हम दूसरा लेवल में जाना चाहते हैं दूसरा लेवल में जाने के लिए हमार एक लेर तक हम लोग का लाके रुखे थे उसके बाद दूसरे में जाना है वहाँ आप गुजाने के लिए आपको अभी क्या करना है प्रतब आपने शरीर से निकलना है और आपको जैकेट बेनना है वो जो जलने जलाता है पानी नहीं बहाता है पबन उराता नहीं है आप किसे में मिल्ट होते नहीं हो, आप स्थीर धीर, एक आस्थीर तो वो जो अनुभव कर सकते हैं, आप खाली अनुभव कर सकते हैं, आपने अपने आपको, आपने अंदर जो हो रहा है, उस उतल पथल को, उस सुन्दर तकवा, सुन्दर तकवा, उसको अनुभव करने हैं आज जो आप बैठे हैं। पानी के अंदरे परवतिनुमा दीप में बैठे हो। अपरुपर में उप्रुपतिके बहते हो। หumm, आप खुल का बाहते हो। और आपको उपर क्या है विराट आकाश अंतरक्षमंडल महांतरक्षमंडल उसमें क्या-क्या है अनुभब करो तारा नक्षत्र निहारी का और ने बुलाया गैलक्सी पता नहीं क्या-क्या एक-एक नक्षत्रमंडले में सुन दरता है और धुनी है एक अनंतर नम्रांड में हमेशा उन्कार का धौनी चलता है कही करकश भेनक आवास से कही दिमय आवास से कही मधुर आवास से अपने अपने जगह में ऐसे करते करते एक बादा आवस का धौनी बनता है आप असपास वैसे धनी आकाश में है आप नीछे बेटए हो, पताल में बेटएंगा, पताल नहीं, भूलोक में बेटे हो. भूलोक में एक ट्रैंगुलार परवत के ऊपर आप बेटे हो और जैसे मेरू परवत मेरु अगलता समुधुर Since Ramantanwata, समझो आप समूद्रमातन रुआता मेरू-परवत के ऊपर एक्टम शिकर पर बैठे हो, आपका जो मेरू-दंडा है सिस्पिर मेरू-परवत कहते हैं, जो हमारा स्पाइनल कॉड है इसको मेरू-परवत ही कहते हैं और आपका चेतना सिर पे रहते हैं और ये बाकी हमारा पंचतत्त में दुआ रहता है तो मेरू परवत के उपर आप बैठे हो आप उस पे समुदर मन्थन जैसा मन्थन हो रह रहे बड़े बड़े उठ रहे हैं कई नीला रंग कभी काला रंग समुद्र के क ही कलर के पानी चारह तरव और तरव से उसको मेरू परवत मार रहे हैं और उनमोहरते मेरू परवत है भी अो मित्टी शा हुपे है लेकिन नम परवत है उसको भी चूरा बना रहा है लेशे-म Doll連 जी, मेरु परवत का भी वो पानि, वो समंदर जो है उसको पानि के उसको चूरा बनारा है, चूरा बनारा रहा है। और वो तुटते जा रहा है। तो हमारा अंदर मुलायम दिक्ने मिनविन नरह में ऴेर्वेश मिनदेत व्रवेश की तब हम संकल्प करते हैं तो हमारे इक श्रीम एक तब संकल्पीत होकि, कंज़ड़ रहा हो चाहि कैसी भी हो उस कर्म में प्रविती लेता ह। उसी कर्मौ करना है बुठक हूना वो ले लेता है ओध ले लेता बॉरत मिश्था ले लेता है संक्रभू ले लेता है ऐसे ही मट्डी यह भी परबच जैसा मेरे परवज्य जैसा है और उसमे आप बैटे हो लेकिन मेहरे आप से भी शक्तिमान है जो जल तत्वा है वो जो शक्तिमान है वो बड़े-बड़े लह रहा के मार मार के मार मार के मेरेको अप उस पारी में मिला लिया है अर्थत आपका शरीर में शरीर को जो है इसको उसने आपने में मिला लिया और मिलने के बाद उसमें मिल तो गया लेकिन रेता बन जाता है अस्तित बाकी रहता है समुद्र में मत्री कम बनता है रेता जादा बनता है। यह भी एक साधना का सुन्दर सा अर्थ है कि हम जहां पर सनकल्पित है और जहां पर हम निष्ठवान है उसको रेता जैसे होके भी अस्तिते बनाके आपने कर्मों को पूरा करता है। तो हमारा कर्म अभी ध्यान है, हम बैठे हैं। सब निष्टा अपश्टा सब चला गया, परतिक का संकल्पो सब समाप्त हो गया। हमारा कोई करम ने बचा कुछ ने ने हम बैठे हैं। हमारा अस्तित तो अभी भी है। चाहिए वो रेत का करना जैसा क्यों ना हो। पिलकुल एक रेत का करना जैसा मरा अस्तित तो बच जाता है। है अस्तित तो पुरा मिल्ट ने हो गया, लेकिन पानी के अंदर है आपी भी है। उसी पानी के अंदर आप जल के अंदर समधर के अंदर क्या हो रहा है। अगनी का चारो तरफ से आया था ना, आके अस्तित से पूरा जल बन गया था, हवन कुंड बन गया था, राप लोगों ने आ होती दिये थी। आज चारो तरफ से भी लहरे के साथ ब्यगनी आ रहा है दिखिए। बूल अकार में आ रहा है ऐसा जलबी के तरह, गुमता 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 आ रहा है, फिर गुमता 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 जा रहा है, गुमता गुमता आ रहा है, गुमता गुमता जा रहा है, अब वो चोटा सालेत का कुना अभी भी पानी के अंदर उसे संगश कर रहे हो, उस संगश कर रहे हो, संगश कर रहे हो, वो आपको तेज है, आपको आत्मा का तेज है, प्रकास है, अस्तित्र बने घूम रहा है, अस्तित्र अगनी भरुद भेंकर हो गया, वहां कुशिश करो, आपका अंदर का बैडनेस, जितना भी खराब तत्वा है, असत तत्वा है, अप्रेजन तत्वा है, इस सब तत्वों को उसमें एक एक करके दिल पत्र की तरह उसमें आहूती देता जाओ, जो आपको चाहिए नहीं, जो आपको दुख देता, कश्ट देता, मन को छोटा करता, करम में जिवन को नश्ड कर रहां, उस्ततत्य को आहूती स्वाह, स्वाह करते जाओ, आपका स्वाह पड़ते पड़ते, अगनी ठंदा होता आपने देखा, हवन में जब आमनों का आहूती डालते, हम आहूती घरते, हवन का अगनी चानत हो जाता है, निचे चल जाता है, ऐसे ही वो जो महायगव का अंदर में हो रहा है वो आश्टे शान्त हो रहा है क्यों हवा आपको हवा आ रहा है दक्षिन सुदर से हवा के आश्टे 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 आश जल से आप अगनी बन गया, जल थे, जल खतम हो गया, पत्तर खतम हो गया, जल थे, जल खतम हो गया, आप अगनी हो, सारा अगनी बटूरते जारा फिर से, बटूरते, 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 आप लोगो ने देखा, अगनी जब बंद हो जाता है, एक जगह में एक जगाए मियाँ पर छोटा तेहिज हो जाता है, अगनी को आसमान क यो लिया जाता है. तो पबंदभ वाते हैं, और उस सांस पुराहत वह आपको लेके जा रहा है. आकाश की स्केंस के सक लरह है. कि कि हमको वहां से आना है ला second पत्र में हम जा रहा हैं, तो आपका अगनी को आकाश ले लिया, अगनी जो है पबन का इंधन हो गया, तो आप गारी में पिट्रोल डालते हूं, गाय क्या गारी में, गो गारी में जो होता है, ब्राइस बगार, पशु गारी में, पशु को विश्शी गारी में, सवाय आप करिए बनेगा, बन रहा है। ये मैसूस करो rocket जैशा, आपका शरु नहीं है, आपका कोई अस्टित तो नहीं है, वो रेता जो है, वो राग में परिवत्तित हो रहा है, वो राग जो है पवन के सथ बंधावी आस्मान की और जा रहा है, मतलब पवनकागारी में बैठके आप उसमें बैठके गुर्द लोग की दरब जा रहे हैं, गुर्द लोग की दरब जैसे आपने हीरा और पिंगला जहां से आपको सास आ रहा है, जा रहा है, आपने आग्या चक्र में दस्तक दिजिए, भगवान बैठे आपको ले जाने के लिए गुरु बैठे हैं, वो आपको अंदर को लेंगे, आने को रस्ता बना देंगे, आप जाएए, पहले उहां पार शुक्ष्णमानारी नदी मिलेगा, और उसमें आपको एक छोटा से नाव की बाती आप उसमें भूस होगे, उसमें भूस के और पवन उसको हवा में चलाते ले जाएंगे, पवन के काम है दखा देना, चलमन करना, लेकिन पवन आपका श्रीर में नहीं है, उसके अंदर आप बैठे हैं, और वो भी छुटता जाएंगे वहां पर, तो वो आपको गती देता है, वो गती के साथ आगे को आप जा रहे आप अपको सामने, देखिये क्या रंग आ रहा है, एकदम निध आज ग्रे कलर है आपका आगे, देखिये, ग्रे आपको पास है क्योंकि आप आपने ग्रे कलर का जो आपको जो दुर्म बरनका, जो आपने स्वास्क में बैठी हुए है, तो दुर्मन रंग आ रहे हैं, कि वह तेजमान है वह जारे है आप खली उपर आसे हो जडग रहा है लेकिन हो नहीं गति है उसका नम गति है गति के साथ आप जा रहे हैं आप ग्रे से आस्ते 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 देखिалог और रुली निला रंग को है अकाश के सिए कि देखिये मेर से छोटा सा Unity आते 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 आत लोरा-थोरा बहुत महमली महमली आरहा है। झीला और उनेज पकी टोप बन रहा हा है मृत मतलम गृषक्स को बन गया, बन लु petite जा रहा है भीवेज महyszे पीला रहा है। कितना सुंदा पीला है। धागा के तर आरहा आ। रहने और पर अधार को जो पत रहा है सी जहां आप गया गया जोबादों के भेल कराओ मक करद कर देखिने देखिने शुंदा कर निबगा जे लगता रहे है उन जाम ओड़नी बार को आए मिलवान को और वह सही नान है आप निवन के बाद देखिए, फिर एक कलर आ रहा है, फिर हलका हलका नीला, हलका हलका नीला, जल का रंग है, जल जैसा रंग है, तो नीली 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 रंग है, उस आगे आप जा रहे हैं, आप ये तुरह चोटा होते जा रहा है, नीले से फिर चोटे होते जा रहा है, नील लुली होते है पुली ऐसा करके, और ऐसा एक आपको triangular में बना, आपको ट्रांगुलर बनाएंग कर दूसर ट्रेंगुलरी पीछ dönem जा रहा है दो ट्रेंगुलर आपस में मिल रहा है, ऐसा करके तो एक आपका अंदर से निकल रहा है, एक उदर से आपका पास आ रहा है, जैसा रोकेट में से मिशीन निकल जाता है, पिरा के जूरता है, बिलकुल, वो आपके देखिए कितना सुंदर आ रहा है, देखिए कितना सुंदर आ रहा है, रे वापने, वो सुंदर आ रहा है, तो तो वो फैला और फैल के उदर से चोटा होते जा रहा है और आप फैले के अंदर से अंदर जा रहे हैं, रंक का बीतर गुश रहे हैं, और रंक का बीतर गुश के आगे के तरफ जाओगे तो चोटा होते जा रहा है, चोटा नेरो होते जा रहा है, और वहां पर magenta रंग आगे ुता होते जा रहा है।। आप उसके तरफ गति के सांथ जा रहे ओ, आगे के तरफ। जो आपने काली हाँ पड़ किया था। ध्रिल से। आप अपर उसके अंदर घूम रहे हैं, आप भी घूम रहे हैं उसके अंदर, तो आप उसके अंदर जा रहे हैं, उसके अंदर जा रहे हैं, आगे आपके आगे जो महाकाश है, उसके अंदर प्रवेश कर रहे हैं, चट काला हो गया, देखें, कितने डार्क हो गया, एक दम का काला हो गया, कुछ नहीं, कुछ नहीं, आप भुशे जाओ, डरो नहीं, तरहितम तो यह सा मन गवराने लगता है कि देखिए, दाक हो गया, आपने घर में बत्ती जादा नहीं जलाया तो आपको इस वह बहुत अच्छा होगा, काला, काला, काला आपने इसको प्यार किया था आज भी आपको पार करना है तो कर यह जाए, काले क Чो यह रहे हे, छोटा-छोटा-चोटा-चोटा लाइट जैसा जेस अम लोग, अगर डिवाली बाला लाइट जयला है उससे चोटे-चोटे-चोटे-लाइट महाकास में लगा देगा था मैं कितना दूर, बुध दूर ज लाइटी जैसा कुछ दिख रहा है, चोटे-चोटे दिख रहा है ना, चोटे-चोटा पतन जैसा गुंदा सारा में, वह भी गुम रहा है जैसे पानी के अंदर बुलबुले गुमते हैं, वह लाइट उस अंदकार में, इतने चोटे हैं, वह चोटे-चोट नने-नने गुम र आप उसके पास जब पहुंसते हो, जो छोटा सुरिया ये से लगता है, छोटा सा सुरिया आपका सामे है, यह एक प्रकाश का बिंदू दीख रहा है आपको, आप उसको छोटा मत समझो, आप अंदर जाओ, जो बहुत कम समय के लिए जा पाओगे, बहुत कम, चट्रे आपको दुवारा एक अंदका पुलेप में मिजेंगे, अंदिरा में मिजराओ देखें, यह एक गांठ है, अंदका का गांठ, हमारा अंदर ऐसा 6-7 गांठ है, जो आपको बार-बार खुलना पड़ता है, उसमें स प्रिल करते जाये, जो छोटा सा जो आपको अगनी है, वो आपको घुसने को मदद कर रहा है, वो उको शक्ति दे रहा है वो गुरु का हुता है, वो गूरु स्वह्म आपको सामने बैटा है क्योंकि उस परत में, दुसरा, धिसरा परत में में, जब हम जाएंगे, कतीन होता है देखेए अर आप मैस्यूस कर रहे हो नगर आपका कमरा में इस ही नहीं चलता हूआ यही चलता हूआ है तो इस ज़िए थोड़ा थंदा हो जाने लगता चाहितां होना जाहिए एक तम कभी भी चुटने लगता है जैसा कंबल लेना पड़ेगा, ऐसा भी लग सकता है, एक ठंडा का दुनिया, ठंडक के दुनिया में अब जा रहे हो, ठंडक, भैनक ठंडक की तरह जाओगे, ठंड लगेंगे, कप कपी छुटेगा, कुछ भी हो सकता, लेकिन आज अब इस वकत नहीं भी हो, एक ठंडा अब आपको महसूस हो रहा है, वहाँ आप रुकिये, आज यहीं आपको रुकना है, ठंडाई में, और ठंडा का महसूस करना है, और बहुत जैसा गर्मी में थे, बहुत जैसा पसिना में थे, बहुत जैसा कष्ट में थे, तो जैसा थंडक का अनुभव करो, कि जैसे कोई स आपकी तलसपवन, जो सब दीप में बैटके आप लग मैसुस करते हो, जो चारो तरब पेरों से हवा आ रहा है, आपको पगी रहा है, पक्षी-ची-ची कर रहा है, सब ऐसे ही हो रहा है, सब आपको वहां पर रुके, आपको अभी जाप करना है, हम मुजिक चलाएंगे, बीन दृपट हो, दूपत राध बजाएंगे हमने इसपे, तोरपट का करना में बाद में बताएंगे, क्यो दृपट बजा रहा सत्य है, आपको वीना, एक मातो जंत्र है, जो नारडजी के हाथ में है, जो सरसुति के आत्मे है, ये दोनों आनन्द और ग्यान का, अहोनी और अनहोनी, नारत के आत्मे होनी और अनहोनी का विना प्रिष्था है, और माई वगवती सार्दा विना पे राग बजाते हैं, तो ब्रह्मा सृष्ठी करते हैं, ने तो ब्रह्मा की सृष्ठी नहीं कर सकत वे इसे ही आपका आत्मा और चेतन्ना, आत्मा सरसुती शरूप है और चेतन्न, अपका से रीवेड़ी चेतन्ना होनी आनहोनी, वो चेत कराता आपको, चेत कराएंगे कि आप कैसा हूँ, सोय हो जगी हो, वो नारद है, नारायन, नारायन के संकसर को जगाते हैं, और होनी अन्होनी बताते हैं, इस्तिती है, और सिष्टी तुम ब्रह्मो श्रीर हो, गुरू का दिया श्रीर है तुम्हारा पास, तुम कर्म कर रहे हो, कर्म, कहा कर्म सब किसम के साथ, तुम आपने आ आप जाब, सूर, आपने एक सूर बना लो सूर से, ओम, जो भी आपको मैंने सुनाया भी, उन मंत्रों को जीवा का ओल्टा करो, पिर भी इसको सिंदा तो रख करके, सांबा भी मंत्रा को लगा के, उपर नौक करो, और ये जब हम दो मिनिट की जाब करेंगे, और विना को कुंदले निवाता को भी आदन देते हैं, जिसको साब को बिन बजाने से साब को सोता है ना, ऐसे, तो इनको सुनते सुनते जाब को शांति से पूरा करो. जाए हैं, आए खाया हैं से तुनते लिए कुईगे साहि एए झाई झाहाँ मिनलाल। गुर्णते लग झाल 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 कर दो नहां कर सका ताम कर दो कर दो रहां ताम पर्खने कर दो कर दो को कछुदर दो हुआ है झाल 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 झाल